तो jjk Chapter 250 के लीक्स आ गए हैं और यहाँ हमारे सुकुना भैया की जम के कुटाई हो रही है। मजाक नहीं कर रहा, इस चैप्टर में जो मजा आया है ना, क्या ही बताऊं मैं, मतलब बताऊंगा आपको, <laughs> लेकिन video शुरू करने से पहले एक स्पॉइलर अलर्ट देता हूं। साथ ही इस video में मैं मांगा पैनल्स वगैरह का इस्तेमाल नहीं करूंगा, ना ही क्लिप्स का इस्तेमाल करूंगा। अरेस्ट नहीं होना मेरे को इस video के कारण। ये पूरा माजरा क्या है इसको एनिमाचार में कल लोगीमेशन कवर करेगा खुल के। My point here is कि इस video की एडिट थोड़ी कच्ची रहेगी, लेकिन video के अंदर का जो माल है वो बहुत ज्यादा पक्का है, तो video एंड तक देखना। तो चैप्टर से पहले हमें यूटा के डोमेन को काइंड ऑफ एक्सप्लेन किया गया है and I can proudly say कि मेरी पिछली प्रेडिक्शन वाली video 99% एक्यूरेट रही है। भैया क्या एक्यूरेसी है मेरी, नहीं मान रहे ना तुम मेरी बात? अरे मानोगे कैसे, जाके देखो तो मेरी पिछली video, वहां मैंने बताया था कि यूटा किसी एक बंदे की टेक्निक को पकड़ के उसे अपनी इनेट टेक्निक बना के ही डोमेन खोलता है। इस केस में एंजल की कर्स टेक्निक को एज इनेट टेक्निक बना के डोमेन को खोला गया है। फिर हर तलवार के अंदर एक अलग कर्स टेक्निक होती है जिसका इस्तेमाल यूटा करता है, और एक तलवार एक ही बार इस्तेमाल होगा जिसके बाद वो डिसइंटीग्रेट होता है। ऑल्दो वहां स्वॉर्ड्स बहुत है तो यूटा कई कर्स टेक्निक्स का कई बार इस्तेमाल कर सकता है। तो देख रहे हो कैसे मेरा हर एक पॉइंट डिट्टो मैच हुआ है, बस एक चीज मैं मिस कर गया और वो ये कि भैया यूटा को कटाना वील्ड करने से पहले ये नहीं पता होता कि उस कटाना के अंदर कौन सी कर्स टेक्निक होगी। तो देख रहे हो प्रेडिक्शन है अपना कुछ अच्छा ही, ऐसे ही पॉडकास्ट में मुझे लोग गेगे थोड़ी बोलते हैं। Now coming to chapter 250, Yuta यहां रीका को सुकुना पे हमला करने भेजता है, लेकिन सुकुना रीका के अटैक को डॉज करता है। लेकिन तभी दूसरी तरफ से अपना यूजी सुकुना को एक घुसंड लगाता है। अब ऑल्दो सुकुना इस घुसंड को काइंड ऑफ ब्लॉक कर दिया था, लेकिन फिर भी सुकुना की आत्मा एकदम हिल गई थी, कांप गई थी पहले की तरह। देख रहे हो यूजी का मुक्का कितना ताकतवर है। इसके बाद रीका फिर से हमला करने की कोशिश करती है, लेकिन सुकुना बच निकलता है। इस पॉइंट पे अपना यूटा उरो के स्पेस बेंडिंग कर्स टेक्निक का इस्तेमाल करता है, जिससे वो सुकुना पे अटैक करता है। अब तुम कंफ्यूज मत होना, उरो की जो इनेट टेक्निक है वो स्काई मैनिपुलेशन ही है, ये जो स्पेस बेंडिंग है उसी का एक बाई प्रोडक्ट है। कभी विस्तार से बताऊंगा कि ये स्पेस मैनिपुलेशन या स्पेस बेंडिंग जो भी आप बोलते हो ये क्या होता है, कैसे होता है, इस video में नहीं, इसमें फाइट पे फोकस करते हैं। तो हाँ, सुकुना यूटा के हमले को झेलने के लिए तैयार था। साथ ही वो सोच रहा था कि भैया मेरी जो आरसीटी है वो अभी भी लुल पड़ी हुई है, एकदम डल, ना ही मैं डोमेन खोल सकता हूं अभी, क्योंकि एक गोजो नाम का बंदा था, बहुत कूटा था मुझे, इतना कूटा था कि मैं अभी तक रिकवर नहीं हो पाया हूं। बेसिकली पॉइंट यह है कि सुकुना का जो कर्स्ड एनर्जी पूल है वो इस पॉइंट पे यूटा के लेवल पे है, और ऐसे में वो वर्ल्ड कटिंग स्लैश का इस्तेमाल भी नहीं कर सकता। अच्छा, उस स्लैश में इतना ज्यादा कर्स्ड एनर्जी लगता है। मोरओवर सुकुना को हॉलो विकर बास्केट तो चलाते ही रहना होगा, वरना एंजल की श्योर हिट टेक्निक हिट करेगी। ओवरऑल पॉइंट is कि बंदा अपना जो सुकुना है लौंडा वो फंस गया है। खैर इसके बाद रीका यूजी को एक मिसाइल की तरह सुकुना की तरफ फेंकती है और सेम टाइम पे यूटा अपने स्वॉर्ड से हमला करता है, अब सुकुना यूटा के स्वॉर्ड से तो बच जाता है, लेकिन यूजी का लात लगता है उसको जोर से। अब इस किक से भैया सुकुना की आत्मा फिर से डोल गई थी। अब इस पॉइंट पे यूजी सुकुना और मेग्यूमी के सोल के बीच के रेल्म को समहाउ फील कर पा रहा था। मतलब अगर यूजी इस रेल्म पे, यानी कि जो डिफरेंस है सुकुना और मेग्यूमी के सोल के बीच, उस पे ठीक से वार करता रहेगा तो भैया मेग्यूमी की जो सोती आत्मा है ना वो जाग उठेगी। और अगर ऐसा हुआ तो सुकुना जो अपना ट्यूनिंग बनाया है ना मेगुमी के शरीर के साथ, वो बाथ वाला रिचुअल करके सारा ट्यूनिंग खराब हो जाएगा, जिसके बाद मेगुमी के वापस आने की चांसेस बढ़ जाएगी। अब जब यूजी ये सब सोच रहा था तो सुकुना सोच रहा था कि ये यूजी बराट जो है ये जब भी मुझे मारता है ना, मेरे कर्स्ड एनर्जी का आउटपुट जो है वही सारा लुल पड़ जाता है। इनफैक्ट मेरा जो मेगुमी के शरीर पे कंट्रोल है, सुकुना बोल रहा है ये बात, हाँ, तो वो कंट्रोल भी थोड़ा सा डल होने लगता है, छूटने लगता है। ये कैसा मुक्का और लात मारता है, एकदम आत्मा हिला के रख देता है। अब ये सब सुकुना सोच ही रहा होता है कि भैया अपना यूटा आता है, टोगे का कर्स्ड स्पीच इस्तेमाल करके सुकुना को फ्रीज करता है and then thin ice breaker से हमला करता है। अब इससे पहले सुकुना संभलता है, रीका भी उसको घुसंड मार देती है। बेसिकली यहां सुकुना को कुत्तों की तरह घसीट घसीट के पेला जा रहा है। लेकिन सुकुना कोई मामूली इंसान थोड़ी है कि कोई भी आएगा और बजा के चला जाएगा। नहीं नहीं, वो अटैक्स को डॉज करना शुरू करता है और यूजी और यूटा दोनों पे स्लैशेस मारता है। इन स्लैशेस से दोनों चोटिल होते हैं, जिसके बाद सुकुना अपने स्लैशेस से रीका पे भी हमला करता है। सुकुना सोचता है कि भैया अगर मुझे इन्हें मारना है तो मुझे इन्हें छू के, लिटरली छू के कट करना होगा। अब छू के ही क्यों करना पड़ेगा कट? क्योंकि एक तो सुकुना का अभी कर्स्ड आउटपुट काफी लो है, thanks to Gojo sensei. और दूसरी बात यह कि आज के मॉडर्न जमाने के जो फ्रंट लाइन वॉरियर्स हैं लाइक यूटा और यूजी, इनकी डिफेंसिव कैपेबिलिटीज बहुत ज्यादा अपग्रेड हो गई है। इसके अलावा ये यूजी जो बराट है वो आरसीटी का भी इस्तेमाल कर रहा है। और यूटा की कैपेबिलिटी देखो, उसके डोमेन का जो श्योर हिट इफेक्ट है वो सिर्फ सुकुना को ही लगेगा। मतलब ये लोग सब डोमेन के अंदर ही है ना, यूजी को तो नहीं लग रहा। मतलब यूटा लिटरली इतना ज्यादा ओपी हो चुका है कि वो अपने डोमेन के अंदर भी इस तरह का हाई लेवल बैरियर क्रिएट कर रहा है। भाई इस तरह का अपने डोमेन पे कंट्रोल होना मजाक नहीं है और इसको सुकुना एक्नॉलेज करता है और अपलॉड भी करता है। इसके बाद सुकुना पूछता है कि पिछले एक महीने में तुम लोग क्या किए? यूजी बोलता है मेहनत और पुरुषार्थ, लेकिन यूटा बीच में ही टोक देता है। वो कहता है कि हम चोरी किए, तुमको इससे क्या मतलब? अब यूटा यहाँ सोच रहा होता है कि अगर गोजो सेंसेई सुकुना को इतना वीक करके नहीं गए होते लड़के तो भैया सुकुना हम दोनों को फोल्ड कर देता, डोमेन वोमेन खोल के पेल देता दोनों को। वहीं यूजी सोच रहा होता है कि अगर हम लोग सुकुना का खेल यहीं पे खत्म नहीं किए, अगर सुकुना बच गया तो आगे वो क्या क्या कांड करेगा, ये सोच के ही यूजी को डर लग रहा था। अब यहाँ पे यूटा चार्ल्स नाम के बंदे का कर्स टेक्निक इस्तेमाल करके फ्यूचर में थोड़ा सा पीक करता है। वो सुकुना के फ्यूचर मूव को देख लेता है, then उसी हिसाब से डॉज करता है एंड then अपने लात से सुकुना के मुंह को मिला देता है, मतलब लात से मुंह पे मारा। अब आप पूछोगे भैया ये चार्ल्स कौन है और क्या वो सच में फ्यूचर देख सकता है? अगर देख सकता है तो, तो बड़ी ओपी बात है। वेल ये पावर इतना ओपी नहीं है जितना साउंड कर रहा है। बेसिकली कलिंग गेम के दौरान एक चार्ल्स नाम का कैरेक्टर भी था जो कि इस गेम में फंस गया था और वो एक एस्पायरिंग मांगका था। उसकी जो कर्स टेक्निक थी ना जी वॉर स्टाफ, उसमें उसके पास एक बड़ा सा पेन आ जाता है, मतलब भाले जैसा होता है और आगे पेन जैसा नीब रहेगा। और अगर उस पेन के अंदर या भाले के अंदर जो भी आप बोलो वो ओपोनेंट का ब्लड थोड़ा सा ले लेता है तो वो ओपोनेंट का थोड़ा सा फ्यूचर मूव्स देख पाता है। लाइक इनिशियली वो एक सेकंड का मूव देख पाएगा और उसी हिसाब से अपना प्लान कर सकता है अटैक, एंड then जितना ज्यादा ये पेन खून खींचता रहेगा उतना ही ज्यादा वो फ्यूचर में देख पाएगा, लाइक मोर सेकंड्स, एक सेकंड से ज्यादा। अब सुनने में टेक्निक भले ही ओपी लग रही होगी लेकिन उतना ज्यादा इफेक्टिव है नहीं, स्पेशली इसलिए क्योंकि चार्ल्स भी थोड़ा सा उतना कुछ खास सॉसरा था नहीं। बस यूटा अपना बढ़िया इस्तेमाल किया इसका छोटा सा। अब इस बढ़िया इस्तेमाल को देख के सुकुना काउंट करता है कि साला ये यूटा बड़ी टोपीबाज आदमी है, कितने सारे कर्स टेक्निक का इस्तेमाल कर रहा है। अपना डोमेन एंजल के जेकब्स लैडर से बनाया है, देन उरो के स्पेस मैनिपुलेशन भी यूज कर रहा है, बेसिकली स्काई मैनिपुलेशन, देन ध्रुव लक्कड़ वाला का शिकिगामी भी इस्तेमाल किया है। ये कब हो गया? लगता है किसी मांगा पैनल के बीच में निकल गया और मैं देख नहीं पाया। ये जो लीक्स आते हैं ना उसके जो आर्ट होते हैं मांगा वाले ना वो बहुत क्लियर नहीं होते। अब ये मत पूछना कि ध्रुव लक्कड़ वाला कौन है, लिटरली एक ही मांगा में पैनल था, ज्यादा कुछ बताया नहीं गया, बस बताया गया था कि बहुत ओपी था। खैर इनुमाकी का कर्स्ड स्पीच का इस्तेमाल कर रहा है, देन चार्ल्स के जी वॉर स्टाफ का इस्तेमाल किया है और भी पता नहीं क्या क्या इस्तेमाल करेगा। बेसिकली यूटा समझता है कि जब भी कोई एक नई कर्स टेक्निक का इस्तेमाल करके वो सुकुना पे हमला करता है तो सुकुना को उसको समझने में थोड़ा वक्त लगता है, और जब तक सुकुना समझता है तब तक यूटा उसको उस टेक्निक से पेल देता है एंड सुकुना डैमेज भी ले लेता है। Now the most glaring question जो आप सब लोग हमेशा मुझसे पूछते रहते हो, और यही सवाल सुकुना अपने आप से पूछता है। द क्वेश्चन इज कि क्या यहां पे यूटा गोजो के इन्फिनिटी को भी कॉपी कर सकता है? <laughs> नहीं नहीं, गोजो का इन्फिनिटी इतनी आसानी से कॉपी कैसे होगा? और इन्फिनिटी को ठीक ढंग से चलाने के लिए भैया सिक्स आईज की भी तो जरूरत है। अब आप कहोगे यूटा सिक्स आईज भी कॉपी कर ले, और इस पॉइंट पे मैं आपको सिक्स आईज और इन्फिनिटी इन दोनों के बीच की बहुत बड़ी डिफरेंस बताने वाला हूं। बेसिकली मैं आपको बताऊंगा कि क्यों गोजो का सिक्स आईज कभी कॉपी हो ही नहीं सकता। ऐसा इसलिए क्योंकि सिक्स आईज किसी तरह की कर्स टेक्निक नहीं बल्कि एक फिजिकल एबिलिटी है। It's just like hardware and software, जहां पे सॉफ्टवेयर है आपकी कर्स टेक्निक और हार्डवेयर है आपका शरीर। तो सॉफ्टवेयर तो यूटा कॉपी कर लेता है, यानी कि कर्स टेक्निक किसी की भी कॉपी कर लेगा, लेकिन हार्डवेयर कैसे कॉपी करेगा वो नहीं हो सकता ना कॉपी। थोड़ी यूटा के पास गोजो वाला एक्चुअल आंख आ जाएगा जिसे हम सिक्स आईज कहते हैं। तो अब समझे क्यों यूटा के लिए इन्फिनिटी को रेप्लिकेट कर पाना बहुत ज्यादा मुश्किल है। आई I mean mean, वो इन्फिनिटी को कॉपी कर सकता है, लेकिन इन्फिनिटी को चलाने के लिए जो सिक्स आईज चाहिए यानी कि हार्डवेयर, वो नहीं है ना यूटा के पास। तो बेसिकली अगर यूटा इन्फिनिटी कॉपी कर भी लेता है तो अगर वो उसको चलाएगा तो उसका कर्स्ड एनर्जी बहुत ज्यादा ड्रेन हो जाएगा, गोजो की तरह इफेक्टिवली वो नहीं कर पाएगा। तो अब समझे इन्फिनिटी कॉपी हो सकता है बट क्यों मुश्किल है और सिक्स आइज कॉपी हो ही नहीं सकता। अब के बाद मुझे ये सवाल कोई नहीं पूछेगा कभी भी, कमेंट सेक्शन में तो बिल्कुल मत पूछना। और कमिंग टू फाइट, यूटा फिर से उरो के टेक्निक से स्पेस को बेंड करके तलवार चलाता है। सुकुना गुस्से में यूटा के तलवार को कैच कर लेता है, लेकिन तभी अचानक से सुकुना के फेस से खून निकलना शुरू होता है। अब खून क्यों निकला? क्योंकि यूटा यहाँ पे सुकुना के स्लैशिंग टेक्निक क्लीव का इस्तेमाल किया। जी हाँ, क्लीव कॉपी कर लिया और उससे सुकुना को ही पेल दिया। मतलब भाई साहब यूटा यहाँ सुकुना के स्लैशेस को कॉपी करके अब उस पर ही इस्तेमाल कर रहा है। यहीं पे चैप्टर खत्म होता है, लेकिन एडिटर्स नोट पे लिखा था कि Sukuna's own slashes rain down on him. बाप रे बाप, गजब का मार हुआ है भाई इस चैप्टर में, कसम से बता रहा हूं। गोजो और सुकुना के फाइट के बाद ना, जब से यूटा यूजी का फाइट शुरू हुआ है ना, मजा तब आना शुरू हुआ। और 250 में तो भाई बहुत मजा आया, एक्सट्रीम मजा आ गया मेरे को, एकदम लीक्स देख के मेरे आंखों में आंसू आ गए मित्रों। उम्मीद करता हूं तुम्हें ही मजा आया होगा। मजा आया तो video को लाइक और शेयर जरूर करना। और हाँ, अगेन सॉरी क्योंकि video की एडिट काफी सिंपल सी ये वाली रही है। रीजन मैंने बताया है, मैं मांगा पैनल इस्तेमाल नहीं कर सकता इस वाली video में, साथ ही मैं क्लिप्स को भी अवॉइड कर रहा हूँ सिर्फ इस video के लिए, और थोड़ा जल्दी भी तो लाना था video. वेल, इस सब पे लोगी मिशन बात करेगा अपनी एनिमाचार वाली video में, जो कि मोस्टली कल आएगी, तो उसको ना मिस करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। I will see you guys in the next one. Peace out.